आपको पता है आधे से ज्यादा बंदे सिर्फ इसलिए सक्सेस नहीं होते क्योंकि उन्हें मालूम ही नहीं होता कि उन्हें आज करना क्या है। यानी वो कोई काम हाथ में पकड़ते हैं, उसे पूरा करने की कोशिश भी करते हैं, और वो काम अगर आज उनसे पूरा नहीं होता तो कल का दिन भी सेम ऐसे ही बिताते हैं जैसे आज का दिन बिताया। और इसी वजह से जो आज उनके काम में रिजल्ट आया वही सेम रिजल्ट उन्हें कल भी मिलता है। देखो भाई सिंपल है, जैसे खाना खाने से आपका पेट भरता है, फैन चलाने से आपको हवा लगती है, इसी तरह आपके जो एफर्ट्स लगेंगे रिजल्ट भी सेम उसी डायरेक्शन में आएगा। आपने अगर अपना रूटीन ही नहीं बांधा हुआ, किसी काम की कोई डेडलाइन सेट नहीं की हुई, तो भला आप ये कैसे सोच सकते हो कि इस चीज में आपको सक्सेस मिलेगी। आपका डेली रूटीन सिर्फ आपको कामयाब नहीं करता बल्कि आपका मूड पॉजिटिव रहता है, आपको टाइम भी देता है फ्री रहने का, आपको घूमने के लिए अपने ज़रूरी काम को, अपने ज़रूरी प्लान्स को कैंसिल नहीं करना पड़ता, बल्कि डेली रूटीन की वजह से आप उन्हें सेट कर सकते हो, जिससे आपका काम भी टाइम पर होता रहता है और आप कहीं घूमने जाना चाहते हो तो हॉलीडे भी आपको मिल जाता है। और आज हम यही बात करने वाले हैं कि अपना डेली रूटीन कैसे सेट करें, कैसे इसे बनाया जाता है। बस आप जुड़े रहो इस वीडियो में आखिरी तक, और अगर आप अब तक मेरे साथ इंस्टाग्राम पर नहीं जुड़े हो तो भाई जल्दी से आकर मेरे साथ यहाँ कनेक्ट हो जाओ, क्योंकि यहीं आपको मेरी सारी अपडेट मिलेगी और आपको मुझसे बात करनी हो तो यहाँ आराम से कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। पर पहले इस वीडियो को अच्छे से समझ लो, इसके बाद मन में कोई डाउट हो तो मुझसे वहां पर पूछ लेना। अब आगे बढ़ते हैं। भाई सबसे पहले तो आपकी सुबह ब्यूटीफुल होनी जरूरी है, और वो तभी होगी जब आपकी नींद पूरी होगी। आपको शायद पता ना हो, मगर एक सर्वे के हिसाब से 40% लोगों का मूड सिर्फ इसलिए खराब रहता है क्योंकि उनकी नींद पूरी नहीं होती। यानी रात भर चैटिंग चैटिंग करना और सुबह जल्दी से उठना और फिर दिन भर काम में अपना दिमाग लगाने की कोशिश करना। अगर आप भी इस तरह से अपनी लाइफ बिता रहे हो तो भाई लोग ये कोई तरीका नहीं है अपनी बॉडी से पेश आने का। आपको सबसे पहले तो इनफ नींद लेनी जरूरी है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने बजे सोते हो, बस आपको 7 से 8 घंटे की नींद जरूर लेनी चाहिए। अब अगर आपको कल सुबह जल्दी उठना है तो एटलीस्ट एक रात पहले आपको जल्दी सोना चाहिए, तभी तो कल की सुबह बहुत खूबसूरत हो पाएगी ना। इसके बाद आपको जरूर थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करनी चाहिए। वैसे तो बंदे उठते ही एकदम टाइम पर है और टाइम पर उठने की वजह से उनकी एक्सरसाइज नहीं हो पाती, क्योंकि वो एक्सरसाइज करने बैठे तो ऑफिस के लिए या जॉब के लिए लेट हो जाएंगे। मगर भाई रूटीन सेट करना भी एक तपस्या की तरह होता है। तभी तो आप किसी से पूछो कि तू पहले वो करता था, तूने बताया था, तो सामने से आंसर मिलेगा कि यार वो तो मैंने छोड़ दिया। क्योंकि भाई डेली अपने आप को प्रोडक्टिव बनाए रखना मुझे तो नहीं लगता कि ये इतना इजी है, और इजी नहीं है और उसे आप करोगे तभी तो भाई साहब आप सबसे अलग दिखोगे ना। अगर अलग दिखने का, अलग बनने का सपना है तो अलग करना भी तो पड़ेगा मेरे लाडलो। इसलिए आपको एटलीस्ट इतना करना चाहिए कि 15 मिनट, सिर्फ 15 मिनट अपनी एक्सरसाइज को दे पाओ।
इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप योगा करते हो, मेडिटेशन करते हो या जो आपको लगता है कि मुझे ये करना चाहिए वो करते हो, बस आप कर रहे हो ये जरूरी है। इसके बाद कुछ भी हो जाए आपके काम की लिस्ट, आप आज क्या करने वाले हो वो आपको जरूर मालूम होना चाहिए। क्योंकि यार आप रोज सुबह उठकर ये सोच रहे हो कि आप आज क्या करोगे तो आपको लगता है कि आपको वो हासिल होगा जो आप पाना चाहते हो। हर रोज आपके अपने काम, चाहे छोटे हो या बड़े, आपको मालूम होने चाहिए और उसी के हिसाब से अपने दिन को बिताया करो। इसके बाद ये नहीं कि रोज बस पूरा दिन काम किए जा रहे हो, थोड़ा ब्रेक लेना भी जरूरी होता है। जैसे अगर आपको एकदम सीधा दौड़ाया जाए और कहीं मुड़ने को ना कहा जाए तो ऐसा कुछ दूरी पर जरूर होगा कि आप किसी दीवार से टकरा जाएंगे। इसीलिए यार दौड़ो जरूर, मगर अंधे बनकर नहीं। आपको काम वगैरह थोड़ा खत्म करने के बाद अपने आप को ब्रेक देना है, थोड़ा खाओ पियो, वीडियोस वगैरह देखो, बातचीत करो किसी से और इसके बाद दोबारा काम कर लेना। ऐसे ही आपके खाने का क्या टाइम है वो नोट करो कि मुझे इस टाइम भूख लगती है तो मैं इस टाइम खाना खाऊंगा बस। फिर शाम को थोड़ा रिलैक्स करने का टाइम और फिर रात को थोड़ा बहुत काम जो भी आप करते हो। और सोते टाइम आपको बनाना है कल का स्केड्यूल, क्योंकि वही टाइम होता है जब आप आज का सारा काम खत्म कर चुके होते हो और जो बच जाता है वो कल पर टालते हो। अब कल का कौन सा काम है, किस टाइम करना है, इसका एक नोट तैयार कर लिया करो और फिर नेक्स्ट डे आपकी ब्यूटीफुल मॉर्निंग, आपका जो आज का दिन का प्लान है वो शुरू करो। मतलब इस तरह से आपको अपना दिन बिताना चाहिए। अगर आप वाकई दिल से इस रूटीन को फॉलो करते हो तो मेरे दोस्तों आपको सच में अपनी लाइफ में काफी फर्क नजर आने लगेगा। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करो और comment में मुझे जरूर बताओ कि आप अपना दिन कैसे बिताते हो। इसके साथ इंस्टाग्राम पर कनेक्ट होना मत भूलना। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, तो जल्दी से आकर वहां पर कनेक्ट हो जाओ। तो अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।